नमस्कार मेरे साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बार फिर स्वागत है आप एक अपने favourite YouTube platform Shiv education news. आज का भाई जो वीडियो रहने वाला है वो रहने वाला है SSB ट्रेड्समैन एंड टेक्निकल भर्ती 2023। आप सभी को पता है कि इसकी फॉर्म की जो लास्ट डेट थी वो कल थी। कल 12 बजे तक इसके फॉर्म है वो सबमिट हो गए हैं। अब कोई भी बच्चा इसके अंदर फॉर्म है वो अप्लाई नहीं कर सकता। इसके अंदर भाई पोस्ट आपकी 450 पोस्ट पर ये वैकेंसी निकल कर आई थी। पूरी डिटेल के अंदर बात करेंगे कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, पेपर ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं, एक सीट पर कितना कंपटीशन है, सबसे ज़्यादा व सबसे कम कौन सी ट्रेड से अप्लाई है, और भाई फिजिकल कब से होगा, ये भी बच्चों के डाउट है। फिजिकल कब से होगा ये भी बच्चों के डाउट है, तो वो भी मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। उससे पहले जो बच्चा इस वीडियो पर पहली बार आ रहा है, वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। आपका भाई आपके लिए SSB ट्रेड्समैन और जो भी वैकेंसी आती है उसकी सटीक जानकारी आपको इस चैनल में मिलेगी। और जिस बच्चे ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया उसे जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लें। लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखा है, वहाँ पर आपको जीके जीएस के भाई स्टडी मटेरियल मिलते रहेंगे। SSB ट्रेड्समैन और जो भी वैकेंसी आती है आपकी उसमें एग्जाम में जीके जीएस में भाई हमारे जो पीडीएफ हम प्रोवाइड कराते हैं उन्हीं में से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो सब सबसे पहले बात कर लेते हैं जो एक नंबर सवाल है आपका कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। तो इसके अंदर भाई जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो सेम है। सबसे पहले आपका फिजिकल होगा। फिजिकल के अंदर भाई आपकी पाँच किलोमीटर की रनिंग होगी, आपको चौबीस मिनट यहाँ पर दिए जाएंगे, ये आप सभी को पता है, ठीक है। इसके अंदर आपका फिजिकल के साथ भाई पीटी एंड पीएसटी होगा, हाइट वेट चेस्ट होगा। हाइट आपकी एक सत्तर सेंटीमीटर मांगी गई है, ठीक है। और आपकी जो कैटेगरी वाइज है उस हिसाब से आपको छूट भी दी गई है, ठीक है। अब बात कर ले चेस्ट आपका अस्सी से पचासी, वेट आपका पचास के जी होना चाहिए। ये यहाँ पर जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कराई गई है। उसके बाद में भाई आपका होगा रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम भाई अब मैं आपको बता दूं आपका पेपर है वो ऑनलाइन ही कराया जाएगा। जो भी ऑफलाइन आपकी एग्ज़ाम कराई जाती थी जो पैरामेडिकल फोर्स की, अब सभी की यहाँ पर ऑनलाइन एग्ज़ाम कर दी गई है। चाहे बीएसएफ हो, चाहे सीआरपीएफ हो, चाहे आपकी हो एसएसबी, सभी की अब ऑनलाइन एग्ज़ाम ही कराई जाएगी, ठीक है। तो इसके अंदर भाई आपको मैं बता दूं आपका सौ नंबर का क्वेश्चन जो आएगा, पेपर आएगा, जिसके अंदर भाई आपको सिलेबस में पहले बता देता हूँ। इसके अंदर भाई पच्चीस आपके जीके के क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस आपके मैथ के आएंगे, पच्चीस रीजनिंग और पच्चीस हिंदी। ये आपका आपका सिलेबस है, ठीक है। इसके इसके को अकॉर्डिंग ही आपके सामने है वो या ये पेपर आने वाला है। इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी भाई अभी तक कोई जानकारी नहीं दी गई है। इस बार जो पेपर होगा बाईस व तेईस को तो पता चल जाएगा नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। इस बार है तो अग, अगली बार ज़रूर होगी, ठीक है। अब आगे बात कर लेते हैं। मैंने आपका दो नंबर से सवाल का भी जवाब दे दिया है कि पेपर कैसा होगा, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं, तो भाई टोटल फॉर्म रात 12 बजे तक हमारे पास जो जानकारी निकल कर आ रही है वो निकल कर आ रही है आपके जो फॉर्म है वो टोटल आपके नौ लाख सड़सठ हज़ार फॉर्म हैं वो यहाँ पर आपके सबमिट किए गए हैं, फॉर्म भरे गए हैं। तो इसके अंदर भाई अब अब मैं बता दूं एक सीट पर कितना कंपटीशन है, तो वो आप निकाल सकते हो। हमने आपको पहले बताया हुआ है कि आप जितनी पोस्टें होती है उसका भाग दे सकते हो, तो आपका एक सीट पर कंपटीशन निकल कर आ जाएगा। तो जो एक सीट पर कंपटीशन निकल कर आ रहा है वो लगभग 800 बच्चे निकल कर आ रहे हैं, पर इतने बच्चों का यहाँ पर एक सीट पर कंपटीशन नहीं होगा। भाई जो आपके नौ लाख सड़सठ हज़ार जो फॉर्म भरे गए हैं उनमें थोड़े बहुत फॉर्म है वो रिजेक्ट भी होंगे, ठीक है, जिसमें कहीं में चालान नहीं काटा गया है, किसी किसी ने सिग्ने सिग्नेचर फ़ोटो के ऊपर नहीं किए हैं, तो वो भी यहाँ पर आपके फॉर्म है वो भी रिजेक्ट होने वाले हैं, ठीक है। और जब आपके एडमिट कार्ड आते हैं तो फिजिकल के अंदर भाई सौ परसेंट फिजिकल देना को, कोई नहीं जाता है, मात्र चालीस परसेंट बच्चे होते हैं जो आपका यहाँ पर फिजिकल वो देने जाते हैं, ठीक है। तो मैं वो आपको मैं बता देता हूँ, लगभग आपके एक सीट पर आपको 200 बच्चे 200 बच्चे ही लगभग आपके हैं वो आपके फिजिकल देने जाने वाले हैं, तो आपको कोई घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में आपका ट्रेड टेस्ट भी होगा, उसके अंदर भी बच्चे निकलेंगे। तो यहाँ पर आपका जो टोटल है, आपका जो एग्ज़ाम के अंदर भाई एक पोस्ट पर यानी 20 गुना बच्चों को पास किया जाएगा, ठीक है। एक पोस्ट पर 20 गुना यानी कि 200 बच्चे हो गए। अब 200 बच्चों में उसके बाद ट्रेड टेस्ट भी होगा, तो लगभग एंड के अंदर भाई ज़्यादा बच्चे नहीं रहेंगे। एंड के अंदर आपके फाइनल सिलेक्शन के लिए आप इतने बच्चे रोक देखोगे कि एक सीट पर 10 बच्चे फाइनल के लिए जूझ रहे हैं, तो आपको इसमें ज़्यादा घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आपको उन 10 बच्चों के अंदर आना है, तो आप अपनी तैयारी में लगे रहें। अब अगला जो सवाल है, सबसे ज़्यादा व सबसे कम कौन सी ट्रेड से अप्लाई है, तो मैं आपको बता दूं सबसे ज़्यादा यहाँ पर है तो सबसे ज़्यादा आपका रहेगा कुक, क्योंकि इसके अंदर वैकेंसियाँ भी ज़्यादा थी, तो जितनी ज़्यादा वैकेंसी उतनी ज़्यादा फॉर्म है, ठीक है। कुक, वाटर कैरियर, वाशरमैन और सफाई कर्मचारी, इनके अंदर सबसे ज़्यादा फॉर्म लगे हैं। और सबसे कम फॉर्म किस ट्रेड के अंदर लगे हैं तो वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे कम आपके लगे हैं माली, बार्बर, कारपेंटर, और इनके अंदर ही यहाँ पर आपके जो है सबसे कम फॉर्म लगे, क्योंकि कम कम वैकेंसी है तो कम फॉर्म ही है तो लगने ही है, ये आप सभी को पता है। अब बात कर लेते हैं कि फिजिकल कब से होगा। भाई फिजिकल का अभी कोई डिटेल के अंदर कोई जानकारी नहीं आएगी आपके सामने, जैसे कोई जानकारी आएगी फिजिकल की, क्योंकि भाई अभी एसएसबी के पास बहुत ही वैकेंसी है वो आपकी पेंडिंग पड़ी है। जो एसएसबी हेड कांस्टेबल की वैकेंसी है वो आपकी ट्रेडमैन जो अभी एग्जाम होगी उसके बाद में आई थी, तो उसका फिजिकल करवाया जाएगा, उसके बाद में ही जो आपकी SSB ट्रेड्समैन 2023 का नंबर आने वाला है। तो अभी आपको कोई घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, अभी आपका फिजिकल नहीं होने वाला है।
आपका तीन से चार महीने जैसे कुछ न्यूज़ निकल कर आएगी हम ज़रूर बताएंगे। और हम आपका पूरे टोटल फॉर्म पर भाई आरटीआई लगा दी है, जैसे ही आरटीआई का जवाब आएगा मैं ज़रूर आपके लिए लेकर आऊँगा जानकारी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।